हेलो फ्रेंट्स स्वागत है हमारा यूटूब चैनल मोबल ट्रिक्स पॉइंट पर दूस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताँगा फेस्बुक एकाउंट डिलेट कैसे करते है जा दूस्तो फेस्बुक एकाउंट डिलेट करना बहुत ही आसाने बहुत लोगों को प पर्मानेंटली डिलेट कैसे करना है तो दोस्तो आगर आपको भी फेस्बुक एकाउंट को डिलेट करना नहीं आता है और आप चाहते हैं कि अपना फेस्बुक एकाउंट डिलेट कैसे करें तो यह वीडियो सुरू से लेकर एड देख लीजेगा तो दोस्तो वीडियो तो जस्ट वान मिनिट पे ही अप अपना Facebook एकाउंट को डिलेट कर सकोगे तो दोस्तो मिना टाइम गवा के वीडियो चलिए शूरू गर लेते हैं तो दोस्तो सबसे पहले आपको अपना मुबाइल फोन का Facebook पर आजाना है जिस Facebook को आप डिलेट करना चाहते हूँ इस Facebook पर आपको आ जाना है और यहाँ पर उपर पर एक 3-3 लाइन दिखाई देऊ यहाँ पर देखिए राइट तरप कोना पर देखिए इस पर आपको इस 3-2 लाइन पर क्लिक करना है दोस्तो जैसे इस त्री लाइन पर क्लिक करेंगे ये पेज आपका सामने में खुल कर आ जाएगा इस पेज को थोड़ा सा तानी है और इसका नीचे थोड़ा सा जाहिए और यहाँ पर एक option दिखाई देगा settings and privacy इस वाले option पर आपको क्लिक कर देना है इस वाले option पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक option दिखाई देगा settings इस settings वाले option पर आपको क्लिक कर देना है दोस्तो settings वाले option पर क्लिक करने के बाद ये page आपका सामने में बिल्कुल ही खुल कर आ जाएगा दोस्तों आप इस पेज का थोड़ा सा तान के इस पेज का थोड़ा सा नीचे जाएए और यहाँ पर नीचे जाने है वक्त यहाँ पर बीच में एक option दिखाई देगा account, ownership and control तो दोस्तों आपको account, ownership and control इस option पर आपको click कर देना है दोस्तों जैसे ही आप इस option पर click करेंगे यहाँ पर थोड़ा सा loading लेगा और दोस्तों यह page आपका सामने में खुल कर आजाएगा यहाँ पर आपको दिखाई देगा deactivation and dilatation तो दोस्तों आपको बीच वाला यह जो option है इस option पर आपको click कर देना है दोस्तों इस पर click करने की बाद यहाँ पर दो option आएगा deactivate account और delete account तो दोस्तों यहाँ पर बहुत लोग गलती कर देते हैं deactivate account पर tick mark लगाते हो और यहाँ पर continue कर देते हैं लेकिन आपको permanently delete Facebook अगर करना है अपने ही Facebook account को हमेशा के लिए delete करना है तो आपको यहाँ पर नीचे दिखाई देगा delete account इस option का यहाँ पर ठिक mark आपको लगाना है और यहाँ पर आपको अभी continue to account deletation यहाँ पर आपको इस पर click कर देना है दोस्तो इस पर click करने के बाद थोड़ा सा समय लगेगा और यहाँ पर reason पूछेगा कि किस कारण से किस औसे विदा से आप अपना Facebook account को delete करना चाहते हूँ यहाँ पर किसी भी एक reason को यहाँ पर select कर लेना है किसी भी एक reason पर यहाँ पर click कर देना है और किसी एक पर click करने के बाद दोस्तो यहाँ पर नीचे दिखाए देगा continue to account diletation इस option पर आपको finally click कर देना है इस option पर click करने के बाद और एक बार finally यहाँ पर आपको तो दोस्तो यहाँ पर आपको delete account पर click कर देना है और यहाँ पर डिलेट एकाउंट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर पूचेगा यहाँ पर दिखाई देगा Enter your, Enter password यहाँ पर आपके जो Facebook के password है इसको यहाँ पर बिल्कुल ही डाल देना है दोस्तों Facebook के password को यहाँ डालने की बाद यहाँ पर आप continue कर दीजिए और continue करने की बात दोस्तो आपका facebook account बिल्कुल ही delete हो जाएगा तो दोस्तो आपको अभी यहाँ पर अपना facebook के password को यहाँ पर ढाल देना है और यहाँ पर continue कर देना है जैसा कि मैं यहाँ पर continue नहीं करूँगा क्योंकि मैं मेरा facebook account को delete करना नहीं चाता हूँ मैं इस वीडियो शरिफ आप लोगों को दिखाने के लिए बना रहा हो तो दोस्तो यहाँ पर आपको अपना facebook account को permanently delete करने के लिए यहाँ पर अपने facebook account के password को यहाँ पर डाल देना है और यहाँ पर आपको continue पर click करने के बाद दोस्तो आपका facebook account बिल्कुल ही delete हो जाएगा तो friends उमीद है कि वीडियो आपको अच्छे लगा होगा अगर वीडियो अच्छे लगा होगा अगर वीडियो को लाइक करिए इस वीडियो का आपका दोस्तों को साथ ज़्यादे शेयर कीजिए और ऐसा ही दूसरा वीडियो देखने के लिए हमारे youtube चैनल को करके रख लीजेगा friends मिलते अगला वीडियो पार तब तक के लिए बाइबाई जय हिंद